नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे 15 मार्च 2024 वार शुक्रवार के पंचान के बारे में तो जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेके अंतर तक जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई नई वीडियो आए तो उसका नौटिफिकेशन आप तक पहुसता रहे तो आईए जानते हैं आज के पंचान के बारे में बात करें आज की तिथी की तो तिथी है शर्ष्ठी रात को दस बच के नो मिनट तक उसके बाद है सब्तमे नक्षत्र है किर्दिका शाम को चार बच के आठ मिनट तक उसके बाद है रोहिन पक्ष है सुकलपक्ष, मास है फालगुन अब बात करेंगे आज के शुब समय के तो शुब समय के अंतरगत अभी जीत मुरत का समय है सुबह 11.43 मिनट से दोपहर 12.31 मिनट तक अमरित काल मुरत का समय रहेगा दोपहर 1.40 मिनट से 3.22 मिनट तक विजय मुरत का समय रहेगा सुबह 2.7 मिनट से 2.55 मिनट तक गोधुली मुरत का समय रहेगा शाम को 6.5 मिनट से 6.39 मिनट तक साहेकाल संध्या मुरत का समय रहेगा शाम को 6.7 मिनट से 7.19 मिनट तक निशिता मुरत का समय रहेगा रात को 11 बच के 42 मिनट से 12 बच के 30 मिनट तक ब्रह्म मुरत का समय रहेगा सुभे 4 बच के 31 मिनट से 5 बच के 19 मिनट तक और प्राते संध्या का समय रहेगा सुभे 4 बच के 55 मिनट से 6 बच के 7 मिनट तक अब बात करेंगे आज के अशुप समय के लिए तो अशुप समय के अंतरगर दुष्ट मुरत का समय है सुभए आठ बज के 30 मिनट से 9 बज के 18 मिनट तक उसके बाद पुन है दोपहर बारा बज के 31 मिनट से 1 बज के 19 मिनट तक कालवेला का समय रहेगा दोपहर दो बज के 55 मिनट से 3 बज के 43 मिनट तक कुलिक का समय रहेगा सुभए आठ बज के 30 मिनट से 9 बज के 18 मिनट तक यमगंट का समय रहेगा शाम को 4 बज के 31 मिनट से 5 बज के 19 मिनट तक कंटक का समय रहेगा दो पहर एक बज़ के उननिस मिनट से दो बज़ के साथ मिनट तक यमगंड का समय रहेगा शाम को तीन बज़ के साथ मिनट से चार बज़ के सैंतिस मिनट तक राहु काल का समय रहेगा सुभ़ दस बजके 37 मिनट से दोपहर 12 बजके 7 मिनट तक और गुलिक काल का समय रहेगा सुभ़ 7 बजके 36 मिनट से 9 बजके 6 मिनट तक अब बात करेंगे आज के वर्ट उर्त युहार की तो आज है इसकंद शष्टि तो दोस्तों ये था आज का पंचांग आशा करते हैं हमारे दुआरा दीगे जानकारे आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नमस्कार